बॉलिवुड ने देशभक्ति को फिल्मों के जरीए बड़े परदे पर उतारा है और आपने उन फिल्मों को देखा भी खूब है लेकिन देशभक्ति को फिल्मों में उतारने में भोचपुरी सिनेमा भी किसी से पीछे नहीं रहा दिनेशलाल यादव, पवन सिंग, मधुर्शर्मा, अकांशा अवस्थी, प्रियंका पंडित, अमरपाली दूबे जैसे कई अभिनेताओं ने अपने दमदार किरदार से देशभक्ति को जिया है आज हम आपको बताने जा रहे हैं भोचपुरी सिनेमा की कुछ ऐसी ही फिल्मों के बारे में जो की देशभक्ति पर बनी है पहली फिल्म है पटना से पाकस्तान भोचपुरी के जुबली स्टार दिनेश लाल यादव और निरववा की देशभक्ति फिल्म पटना से पाकस्तान लोगों के बीच काफी पसंद की जाती है इस फिल्म के डायलोग्स काफी शानदार हैं जिसे सुनते ही रोंगते खड़े हो जाते हैं निरववा के अलावा इस फिल्म में काजल रागुआनी और अमरपाली दूबे भी है दूसरे फिल्म है हम है हिंदुस्तानी ये फिल्म 2017 में रिलीज हुई जिसमें खिसारी लाली आदव का दमदार आक्शन देखकर आपके अंदर देशप्रीम की भावना चाट जाएगी इस फिल्म के डायलोग्स एक से बढ़कर एक है जिससे चितरे की क्या बात करते हो लहू का कत्रा कत्रा बहा देंगे तीसरी फिल्म है बॉडर बॉडर अभिनेता निरववा की दमदार फिल्मों में से एक है इस फिल्म में निरववा ने एक आर्मी आफिसर की भूमिका निबाई है फिल्म में उनके साथ अमरिपालित दूबे भी लीड रोल में नजर आती है चौथी फिल्म है जैहिन भोशपुरी फिल्म इंडस्ट्री के आक्शन किक पवन सिंग ने इस फिल्म में एहम किरदार निबाया है इस फिल्म की कहानी आतंगवाद पर आधारित है अगली फिल्म है दुलहन चाही पाकिस्तान से 2016 में आई ये फिल्म भारत और पाकिस्तान में रहकर दो प्यार करने वालों पर आधारित है दोनों प्यार करने वालों को काफी विरोध का सामना करना पड़ता है अगली फिल्म है आतंगवादी ये फिल्म में एक आतंगी के हिदय परिवर्तन की कहानी है फिल्म आतंगवादी में भोजपुरी के सूपरस्टार, खिरसारी लाल यादव और शुभी सर्मा की चोड़ी है इसके साथ ही भोजपुरी में कई और फिल्में हैं जैसे जैराम बोलेंगे पाकिस्तान से ले आई दुलहनिया पाकिस्तान से पाकिस्तान में जंडा फहराएंगे ठीक है और गदर यहां तो हमने आपको फिल्मों के कुछ ही नाम बताए हैं लेकिन भोजपुरी सिनेमा में देशभक्ती पर आधारित फिल्मों की कमीन नहीं निउस्टेस्ट करसा स centralizedा कि लिल्मों की कि काच House झाइं लिल्मों की एम हमाँ हैं कि लिएाऊस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्क नाले को वेंनते हैं